कप्तान कोहली और कोच रवी शास्त्री पर सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि जब से रवी शास्त्री टीम इंडिया के कोच बने उसी वक्से टीम इंडिया में वर्ल्ड कप के लिए नंबर चार के बले बास की तलाश शुरू हो गई थी ये सब के सामने भी था लेकिन वर्ल कप खत्म हो गया और रवी शास्त्री विराट कोहली मिलकर नंबर चार का चैंपियन नहीं ढूँड पाए जो सवाल अभी बरकरार है वर्ल्ड कप में चार के चक्रवीव में फंसे कोह दी सेमी फाइनल में नमबर चार ने किया बंठाधार शास्त्री का नमबर चार का हर प्लाइन हुआ फेल अब टीम इंडिया में नहीं चलेगा शास्त्री का खेल जिस विराट और शास्त्री की जोडी पर 130 करोड हिंदुस्तानी के सपने को साकार करने की जिम्मेदारी थी जिस विराट शास्त्री के उपर हंदुस्तान ने भरोसा करके वर्ल्ल कप जीतने का सपना सुझवया था हंदुस्तान का वो सपना सेमी फाइनल में ही तूट गया और वो भी विराट शास्त्री के उस गलती की वज़ा से जिसका अंदेशा पहले से ही हो गया था क्योंकि पिछले चार साल से टीम इंडिया में नमबर चार की जंग चल रही थी और क्रिकेट फैन्स से लेकर एक्सपर्ट तक बार बार नमबर चार का चेंपियन रोड़ने की बात कर रहे थी लेकिन कप्तान और कोश ने मिलकर टीम इंडिया में नमबर चार को ऐसा प्रयोग शाला बना दिया कि आखिरकार टीम इंडिया ही उसमें डूप गई वर्ड कप के 9 मैच में चार अलाग अलाग बलेबाजों को नमबर चार पर बैटिंग के लिए उतारना पड़ा लेकिन विराट शास्त्री का नमबर चार का हर प्रयोग फेल हो गया क्योंकि नमबर चार पर कोई भी बलेबाज अर्धर शतक तक नहीं लगा पाया और आखिरकार सेमी फाइनल में नमबर चार की कमजोर कड़ी नहीं टीम इंडिया का वर्ल्ड कप का सपना भी तोड़ दिया क्योंकि सेमी फाइनल में नमबर चार पर उत्रे निशपन 32 रन के स्कोर पर गहर जिम्मेदाराना शॉट खेल कर आउट हो गये विराट और शास्री दो साल में क्यों नमबर चार का वो चैंपियों खोच पाए जो वर्ल्ड कप में टीम इंडिया का बेड़ा बार लगा पाता और क्यों अनुभवी वलेबाजों को बाहर का रास्ता दिखा कर युवा खिलाडियों के उपर वर्ल्ड कप जैसे एहम टोनामेंट में नमबर चार की विराट जिम्मेदारी सौब दी गई क्योंकि नमबर चार के लिए राइडू और रहाने का विकल्प मौझूद था लेकिन विराट और शास्री ने मिलकर पहले रहाने को वंडे टीम से निकाला और फिर वर्ल्ड कप से ठीक पहले अंबाती राइडू को भी टीम से ड्रॉप कर दिया गया जबकि वर्ल्ड कप से पहले नमबर चार पर खेलते हुए राइडू ने 15 मैच में 42.18 की उसत से 464 रन बनाए थे जिन में राइडू ने एक शातक और दो अर्ध शातक लगाए थे लेकिन अब भविश में हमें नमबर चार को लेकर फैसला करना है एक ऐसी स्थिती है जो हमेशा हमें समस्चा दे रही है लेकिन हम अभी तक इसका उपाय नहीं ढूट पाए हैं रहुल नमबर चार पर बल्ले बाजी कर रहे थे लेकिन फिरिशी खरधवन चोटिल हो गए इसके बाद विज़शंकर नमबर चार पर बल्ले बाजी कर रहे थे और वो भी घायल हो गए हमें चीजों पर काबू नहीं रख सकते 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी के बाद जब अनिल कुमले ने भारत के कोच पत को छोड़ दिया और रविशास्त्री भारत के हैड कोच बने तब से लेकर 2019 तक विराट कोली और रविशास्त्री ने नमबर चार की पोजिशन पर कई खिलाडियों को आजमाया लेकिन वर्ड कप 2019 के सेमी फाइनल मुकाबले तक भी रविशास्त्री और विराट को लिए तैय नहीं कर पाए कि भारत का नमबर चार खिलाड़ी कौन होगा जिसका खाम्याजा भारत को वर्ड कप से बाहर होकर चुकाना पड़ा विडियो जनलिस्स मुकेश जा के साथ रवीश बिष्ट न्यूस्रेशन लंडन